नमस्कार। तो आज मैं आप सबको MENOPAUSE के बारे में बताने जा रही हूँ। मेरा नाम Dr Purvi Patel है और मैं RUTUJA चैरिटेबल में ट्रस्टी भी हूँ। तो अब मैं आपको MENOPAUSE क्या है उसके लिए उस विषय में बताने जा रही हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको मेरे बारे में कुछ बातें बताना चाहती हूँ। आशा रखती हूँ कि आप स्क्रीन देख सकते हैं पूरी तरह से। तो मैं होम्योपैथिक कंसल्टेंट हूँ, पिछले 20 साल से होम्योपैथिक के क्षेत्र में कार्यरत हूँ। एक पर्सनल डेवलपमेंट कोच भी हूँ, intermittent fasting and weight loss coach, mindfulness coach for adults and teens, then counsellor, trustee and head of social activities at RUTUJA charitable trust, जहाँ आप सब जानते हैं हम स्त्रियों की जो मेंटल, फिजिकल और इमोशनल हेल्थ होती है उसके ऊपर काम करते हैं और उनके एम्पावरमेंट और एजुकेशन से रिलेटेड कई प्रोग्राम्स लाए हैं, लाते हैं। मैंने कई प्रकार के MENOPAUSE से रिलेटेड बूट कैंप किए हुए हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन, और as a guest lecture, as a speaker मुझे खड़ायता कम्युनिटी वुमेन्स फोरम में बुलाया गया था, जहां मैंने मेनोपॉजल एज वुमन के लिए स्तन कैंसर और हृदय रोग से संबंधित जानकारी दी थी। ब्लॉगर हूँ, मीडियम पे मैं आए दिन MENOPAUSE से रिलेटेड, लाइफ से रिलेटेड कई सारे ब्लॉग्स लिखती रहती हूँ। अभी तक मैंने 100 से भी ज्यादा स्त्रियों को उनको उनकी हेल्थ और फिजिकल और मेंटल हेल्थ को स्ट्रांग बनाने के लिए मदद की है। I am a member of Indian menopause society Mumbai chapter. मैं इंडियन MENOPAUSE सोसाइटी की लाइफ मेंबर हूँ। तो आज हम सीखेंगे 4 सीक्रेट, ऐसे सीक्रेट जो आपको MENOPAUSE के दौरान होने वाली तकलीफों से छुटकारा देंगे। पर इन तकलीफों से पहले आइए हम देखते हैं, पहला, MENOPAUSE क्या है। दूसरा, हमारे शरीर के अंदर जो हार्मोनल्स इम्बैलेंस होते हैं उसका जो इम्पैक्ट है वो क्या होता है शारीरिक एवं मानसिक तौर पे। कौन से ऐसे हेल्थ रिस्क है जो अगर हमने ठीक नहीं किए तो इन MENOPAUSE के दौरान हमको कौन-कौन सी बीमारी लेके आ सकते हैं हमारे लिए, और कैसे हम ब्लॉसम करें इस MENOPAUSE के एज में, यानी कि इन सारे MENOPAUSE के जो भी सिम्टम्स है उससे कैसे छुटकारा ले और उसमें कैसे हम अपने आप को तंदुरुस्त शारीरिक एवं मानसिक तौर पे रखें।
पर उससे पहले आइए हम जानते हैं कुछ ऐसे फैक्ट जो जानना बहुत ही जरूरी है। जैसे कि सीएनबीसी के द्वारा भारत में 8 मार्च 2023 को एक सर्वे किया जाता है, जहां पे वो पाए, पाया जाता है कि 66% यानी कि 66% महिलाएं वो अपने अंदर शारीरिक और मानसिक जो बदलाव आते हैं, वुमन अबाउट 35 और 40 की बात कर रही हूँ, उस बारे में अपने फैमिली को और ना अपने हस्बैंड से कभी भी वो बात नहीं करते हैं और वो कंफर्टेबल भी नहीं रख, रख, रखते हैं। जैसे ही हमारे देश में मासिक के रिलेटेड, MENOPAUSE से रिलेटेड और सेक्स से रिलेटेड बातों को ओपनली नहीं कहा जाता है, उसके वजह से ये महिलाएं कई सारी बीमारियों का भोग बन जाती हैं। तो ये एक बहुत अलार्मिंग थिंग है कि 100 में से 66% महिलाएं अपने अंदर शरीर में हो रहे फेरफारों के बारे में, शर्म के बारे में बताती नहीं है और फिर वो कितनी सारी बीमारियों से ग्रस्त हो जाती है। अगर आप इन सारे सिम्टम्स जो आपको स्लाइड पे दिख रहे हैं, जैसे कि शरीर का बढ़ जाना, unexpected weight gain, mood swings, यहाँ वहाँ शरीर में दर्द होते रहना, यानी एक्स एंड पेन्स, थकान महसूस होना, कभी-कभी यूरिन में इन्फेक्शन हो जाना, वजाइना ड्राइनेस ड्राइनेस <clears throat> हो जाना, हार्ट की धड़कनें बढ़ जाना, हृदय की धड़कनें बढ़ जाना, चिंता से ग्रसित होना, हार्ट फ्लशेस, ब्रेन फॉग, भूल जाना, loss of sexual drive, night sweats, insomnia, रात को नींद नहीं आना, lack of energy, memory loss और पेनफुल सेक्स। अगर इन सारे सिम्टम्स से आप पसार हो रहे हो और आपका उम्र 33 के ऊपर है तो समझ लीजिए ये पेरीमेनोपॉज के सिम्टम्स है। तो आगे इस टॉक को बहुत ही ध्यान से आप सुनिए। एज अ MENOPAUSE स्पेशलिस्ट मैंने जब समाज में देखा कि क्या कर रही है ये सारी स्त्रियां जो वुमन अबाउट 35 है, जो 35 के ऊपर की एज है, वो क्या पांच मिस्टेक करती है जिसकी वजह से वो इन सारे लक्षणों से ग्रसित होने के बावजूद उससे छुटकारा नहीं पा सकती। तो कौन सी ऐसी पांच भूल है या मिस्टेक्स है? पहला तो उनके अंदर जो शारीरिक एवं मानसिक फेरफार आ रहे हैं उसका सॉल्यूशन वो या तो यूट्यूब पे ढूंढती है, या तो गूगल पे सर्च करती है, या फिर अपने ही दोस्तों और रिश्तेदारों से एडवाइस मांगती रहती है और डॉक्टर को दिखाना नहीं इम्पोर्टेंट समझती है, या तो फिर वो क्या खा रही है वो खुद ही नहीं जानती है।
कभी कुछ कभी कुछ, एकदम इरेगुलर उनका ईटिंग पैटर्न रहता है क्योंकि उनको वेट लॉस करना है और they are not following regular lifestyle. जो भी हमारे जीवनचर्या है उसमें वो चेंजेस नहीं करती है और ना तो वो रेगुलर होती है, ना खान पान में रेगुलर रहती है, ना सोने में रेगुलर रहती है, ना पानी पीने में रेगुलर रहती है और don't engage themselves in any kind of physical activity, यानी कि एक्सरसाइज नहीं करती है। तो इन पाँच मिस्टेक्स को देखा जब मैंने हमारे समाज में, तब मुझे ख्याल आया कि मुझे इन सारी स्त्रियों को इकट्ठा करके समझाना चाहिए कि कैसे आप गलतियाँ करते हो और कैसे कैसे इन गलतियों की वजह से diabetes, breast cancer, thyroid, PCOS जैसी बीमारियों को न्योता देते हो। इसी थॉट प्रोसेस के चलते मैंने एम्पावरिंग दीवास हब जैसी ऑनलाइन कम्युनिटी का सर्जन किया, जहाँ पे मैंने थ्री मैजिकल मेथड्स ढूंढा जिसने मुझे हेल्प किया MENOPAUSE की सिम्टम्स को सिम्टम्स में से निकलने के लिए और सस्टेनेबल वेट लॉस पाने के लिए और healthy and fit post menopausal life जीने के लिए। वही सारी चीज मैं इन महिलाओं को मदद रूप करती हूँ। तो आइए आज हम देखते हैं कि पहला सीक्रेट क्या है, क्योंकि मेरा मिशन है to empower all women about 35 to rewrite their story with vibrant health and fitness and boundless passion for life and help them to live their life to the fullest. यही मिशन के साथ मैं एक MENOPAUSE स्पेशलिस्ट के तौर पे बहुत सारी महिलाओं को आज मदद रूप हो रही हूँ उनका फिजिकल, मेंटल और इमोशनल स्टेट को तंदुरुस्त बनाने के लिए। तो चलिए देखते हैं सीक्रेट नंबर वन क्या है, MENOPAUSE क्या है। सिंपल तरीके में से अगर मैं बताऊँ आपको तो absence of menses for 12 consecutive month is called menopause, यानी कि 12 महीनों तक आपको मेंसेस नहीं आता है, ना सिंगल ड्रॉप भी नहीं आता है, और तो तेरहवें महीने पे आप समझ जाइए आप MENOPAUSE में आ गए हो। MENOPAUSE दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सर्जिकल MENOPAUSE, एक होता है नेचुरल MENOPAUSE। सर्जिकल MENOPAUSE यानी कि जब स्त्रियों का गर्भाशय या और अंडाशय या दोनों में से एक डॉक्टर को निकाल देना पड़ता है। क्यों निकाल देना पड़ता है? ऐसे केसेस जैसे कैंसर हो गया है गर्भाशय के या अंडाशय की थैली में कैंसर हो गया है या फाइब्रॉइड हो गया है जो अभी बहुत बड़ा हो गया है और बहुत ही ब्लीडिंग हो रहा है, ऐसे केस में स्त्रियों की जान बचाने के लिए डॉक्टर्स गर्भाशय को निकाल देते हैं।
जिस मोमेंट को आपका गर्भाशय या अंडाशय या उसमें से कोई एक या दोनों निकाल दिए जाते हैं, उसी क्षण से आप MENOPAUSE एज में आ जाते हो। आपका शरीर अचानक इस ऐसे अंदर अपने अंदर हो रहे बदलाव को समझ नहीं पाता है और अचानक ही आपको MENOPAUSE में जो सिम्टम्स मिल महसूस होते हैं वो महसूस होना शुरू हो जाते हैं। चाहे आपकी उम्र 35 की हो, 37 की हो, 40 की हो, आप उसी दौरान पोस्ट मेनोपॉजल एज वुमन में आ जाते हो। दूसरा रहता है नेचुरल MENOPAUSE. नेचुरल MENOPAUSE तीन प्रकार के होते हैं, जो एक प्रक्रिया से आपको slowly slowly step wise menopause age की तरफ ले जाता है और आपके शरीर को धीरे धीरे MENOPAUSE के लिए प्रिपेयर करता है। और इस नेचुरल MENOPAUSE को हम हमारे भारत में ऋतुएँ जो होती है, मेन थ्री ऋतुएँ, उससे कंपेयर करके है ताकि आप इसको आसानी से समझ जाए। जैसे कि बसंत ऋतु। बसंत ऋतु कब आती है? जब आपका विंटर यानी कि ठंडी की सीजन जाती है और गर्मी की सीजन आती है, उस पीरियड को बोलते हैं बसंत ऋतु। और इस वसंत ऋतु में हमको क्या महसूस होता है? टेम्परेचर में इम्बैलेंस महसूस होता है। वैसे ही जब आप पेरीमेनोपॉज में आते हैं, जो एक ट्रांजिशन स्टेज है MENOPAUSE को साथ, तो वहाँ पे आपको हार्मोन्स में फ्लक्चुएशंस दिखाई देते हैं, जो ज्यादातर मेंसेस में इरेगुलरिटीज के तौर पे आपको दिखाया दिखता दिखता है। यानी कभी मेंसेस आता है, कभी नहीं आता है, कभी थर्टी फाइव डेज की साइकिल हो जाती है, कभी चालीस दिन की, कभी तीन तीन महीने तक मेंसेस नहीं आता और कभी पंद्रह पंद्रह दिन पे आपको मेंसेस आता है। ठीक है, तो ये हुआ आपका पेरीमेनोपॉज, जो स्टार्ट होता है पैंतीस से लेके पैंतालीस साल की उम्र तक आपको ये लक्षण महसूस होते हैं। दूसरा स्टेज होता है MENOPAUSE, जिसकी उम्र कॉमनली पैंतालीस से लेके पचपन साल की होती है। यानी कि इन दस साल में आपको MENOPAUSE के लक्षण महसूस होते हैं। तो MENOPAUSE को हम किससे करेंगे रिलेट? गर्मी की सीजन से, यानी कि समर सीजन से, ग्रीष्म सीजन से। अब हमारे यहाँ पे गर्मी की सीजन कैसे ला-, आ, आ, जानी जाती है? Hot and dry weather with high temperature. वैसे ही इस दौरान स्त्रियों को हॉट फ्लशेस आते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपके एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन लेवल ज्यादा कम हो जाते हैं और इसकी वजह से दिन में कभी भी गर्मी लगती है, रात को भी गर्मी लगती है। आ, पूरा दिन आपको ऐसा लगता है एसी और पंखे के नीचे ही बिताया जाए।
और उसके साथ चिड़चिड़ापन शुरू हो जाता है। कैसे हम चिड़चिड़ापन और गुस्सा करते हैं जब हमारे यहाँ पे गर्मी बहुत हो जाती है और हम कैसे हमेशा ठंडा हवा, ठंडी जगह ढूंढते रहते हैं, वैसे ही MENOPAUSE के स्टेज में हर एक स्त्रियों को इस स्टेज से पास होना पड़ता है। और लास्ट होती है हमारी बारिश की, यानी कि वर्षा की सीजन, यानी कि मानसून सीजन, जिसको बोलते हैं पोस्ट MENOPAUSE, यानी 55 से लेके ऊपर की सारी महिलाओं जो है वो अपने आप को पोस्ट MENOPAUSE में पाती है। जैसे कि हम क-, एकदम कड़ी धूप के बाद कैसे बारिश की राह देखते हैं, वैसे ही post MENOPAUSE signifies period after MENOPAUSE, जहाँ पे सारे हार्मोन्स का लेवल स्टेबल हो जाता है और कंसिस्टेंटली लो हो जाते हैं और हमको एक रिलीफ महसूस होती है। जैसे गर्मी की सीजन के बाद पहली बारिश की बौछार होती है और कैसे ठंडापन महसूस होता है, तो यहाँ पे आपके टेम्परेचर, हॉट फ्लैशेस, ये सारी चीजें खम-, खत्म हो जाती है, मूड स्विंग स्टेबल हो जाता है। पर अगर आपने पेरीमेनोपॉज और MENOPAUSE में अपना ध्यान नहीं दिया तो आपको हार्ट प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम, डायबिटीज, जॉइंट प्रॉब्लम जैसे कई सारी लाइफस्टाइल डिजीजेस होने की शक्यताएँ बढ़ जाती है। और हम ये आगे देखेंगे हमारे अगले सीक्रेट में, ये कैसे अगर आप जो सिम्टम्स है उसको अनट्रीटेड सिम्टम्स, जैसे मैंने आपको बताया वेट गेन है, हॉट फ्लशेस है, मूड स्विंग्स है, वैसे कई सारे सिम्टम्स को अगर आप ट्रीट नहीं करते हो समय रहते तो आपको कौन-कौन से तीन बड़ी बीमारी हो सकती है। तो आइए देखते हैं सीक्रेट नंबर 2 कि MENOPAUSE के दौरान आपके अंदर जो हार्मोनल फ्लक्चुएशंस होते हैं उसका इफेक्ट आपके ब-, शरीर और माइंड पे कैसे होता है। आप यहाँ पे देखते हैं एक रोलर कोस्टर राइड का पिक्चर। जैसे हम यहाँ पे रोलर कोस्टर राइड पे बैठे और कैसे कभी ऊपर कभी नीचे जाते हैं, वैसे ही हमारे हार्मोन्स भी रोलर कोस्टर राइड के जैसे ही कभी ऊपर कभी नीचे जाते हैं, जो रिस्पॉन्सिबल हैं हमारे अंदर आ रहे मूड स्विंग्स और कई सारी फिजिकल इश्यूज जैसे वेट गेन, हॉट फ्लशेस, कमर दर्द, नी जॉइंट पेन और कभी यूटीआई के सिम्टम्स जैसे कई सारे फिजिकल इश्यूज। तो कौन-कौन से हार्मोन्स में ये फ्लक्चुएशंस होता है? इंपॉर्टेंट हार्मोन्स मेनली ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, उसके बाद एफएसएच, एलएच, टेस्टोस्टेरोन, कॉर्टिसोल और प्रोलैक्टिन। ये सारे हार्मोन्स रिस्पॉन्सिबल हैं हमारे अंदर आ रहे बदलावों के लिए। पर सबसे इंपॉर्टेंट है ईस्ट्रोजन। क्यों? क्योंकि ईस्ट्रोजन के जो रिसेप्टर्स है हमारी बॉडी के पूरे बॉडी के अंदर फैले हुए हैं और मेनली वो मस्कुलोस्केलेटल, कार्डियोवास्कुलर और सेंट्रल नर्वस सिस्टम में पाए जाते हैं। यहाँ पे जो आप पिक्चर देख रहे हैं, यहाँ पे देखेंगे ब्रेन, हार्ट, किडनी, स्टमक, इंटेस्टाइन यानी बड़ी आंत और छोटी आंत, किडनी, स्प्लीन, लीवर, फेफड़े, ये सारी जगह पे एस्ट्रोजन चाहिए ही चाहिए। पर अब जब एस्ट्रोजन नहीं रहता है तो क्या हो जाता है, मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम में हमारे हड्डियाँ कमजोर हो जाती है। आपने सुना ही होगा, एडवर्टाइज में भी कहते हैं, डॉक्टर्स भी बोलते हैं कि वुमन अबाउट थर्टी फाइव को कैल्शियम लेना चाहिए। क्यों बोलते हैं? क्योंकि एस्ट्रोजन हार्मोन कैल्शियम मेटाबॉलिज्म के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। उसकी एब्सेंस में हमको हड्डियाँ कमजोर हो जाना, मसल्स लूज हो जाना, सारी तकलीफें होती हैं। फिर कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, हमारा जो एस्ट्रोजन हार्मोन है हमारे शरीर में ब्लड के अंदर कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल करता है। जब ये कोलेस्ट्रॉल लेवल कम हो जाता है, जब ये एस्ट्रोजन हार्मोन कम हो जाता है तो कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाता है। और यही रीजन है कि चालीस के ऊपर वाले उम्र को वाली उम्र वा, लेडीज को ब्लड प्रेशर की होने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं और हार्ट डिजीज के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जैसे मैंने बोला, मूड स्विंग्स, चिड़चिड़ापन, भूल जाना, चीजें रख के भूल जाना बहुत ही कॉमन हो जाता है, जिसको फॉरगेटफुलनेस कहते हैं। और ये सिम्टम अगर अपना ध्यान नहीं देते तो वो आगे जाके अल्जाइमर डिजीज में परिवर्तित हो जाता है। फिर हॉट फ्लशेस, तो इन और स्ट्रेस, एंजाइटी, ये सारे लक्षण सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे एस्ट्रोजन की कमी की वजह से महसूस होते हैं, क्योंकि सेंट्रल नर्वस सिस्टम एक फॉर्म करता है नेटवर्क जिसको बोलते हैं न्यूरो एंडोक्राइन नेटवर्क। ये पूरा नेटवर्क डिस्टर्ब हो जाता है। इसीलिए एस्ट्रोजन हार्मोन बहुत ही इंपॉर्टेंट हार्मोन है स्त्रियों की जिंदगी में, मासिक आने के लिए भी और मासिक के जाने जाता है तब भी। फिर आगे देखते हैं secret number three, health risk of untreated symptoms of menopause. जैसे मैंने आपको बताया था कि किस प्रकार से अगर आप पेरीमेनोपॉज और MENOPAUSE में आप अपने सिम्टम्स को क्लीन ध्यान नहीं देते हो तो सबसे पहले आपका जो वेट गेन का सिम्टम है, पेरीमेनोपॉज में जो वेट गेन का सिम्टम आता है वो आपको डायबिटीज, हार्ट प्रॉब्लम और जॉइंट प्रॉब्लम देता है। अगर आपने बोन्स एंड जॉइंट्स का ध्यान नहीं दिया तो वो आपको ऑस्टियोपेनिया, ऑस्टियोपोरोसिस, आर्थराइटिस जैसी तकलीफें देता है। ऑस्टियोपेनिया यानी कि आपके मसल्स लॉस हो जाते हैं और आपको पेन होता रहता है। ऑस्टियोपोरोसिस, हड्डियाँ कमजोर हो जाती है, आए दिन आपको फ्रैक्चर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आर्थराइटिस यानी कई सारी लेडीज बोलती है कि सुबह उठती हूँ तो मेरे ऐसे छोट, मैं ना ऐसे ऐसे नहीं कर पाती, छोटी छोटी जॉइंट में पेन हो जाते हैं।
रेडनेस हो जाती है, स्वेलिंग हो जाते हैं, सुबह उठ के एड़िया जमीन पे रख नहीं सकते और बहुत ही पेन हो जाता है। ये सारे सिम्टम्स ऑस्टियोआर्थराइटिस के हैं। फिर अनट्रीटेड स्ट्रेस एंड एंजाइटी, जैसे मैंने आपको बोला कि stress, anxiety, overthinking, all are the symptoms of perimenopause and menopause, जो कभी-कभी डिप्रेशन तक लेडीज को लेके जाती हैं। तो ध्यान रखिए कि आपके, आपके जो पेरीमेनोपॉज और MENOPAUSE के सिम्टम है उसको आप अच्छे से तवज्जो दे और उसको क्योर करें। तो आज मैं मेरी थ्री मैजिकल मेथड आपके साथ शेयर करती हूँ जो आपको इन सारे सिम्टम्स को दूर भगाने में मदद करेगी। तो सबसे पहली मेथड है MENOPAUSE न्यूट्रिशन, यानी कि इसमें आप लाइफस्टाइल चेंजेस और incorporating intermittent fasting as a lifestyle, दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें आपकी लाइफ में एड ऑन कर सकते हो। दूसरा है MENOPAUSE mind and memory mastery, यानी कि आप mindfulness, stress management, brain gym, self care routine, gratitude और एफर्मेशंस के माध्यम से आपके अंदर हो रहे मानसिक बदलावों के ऊपर कंट्रोल लाके वो लक्षणों पे काबू पा सकते हैं। और तीसरा और बहुत ही इंपॉर्टेंट है MENOPAUSE मूवमेंट, यानी कि physical activities and its benefits like balance of strength training workout and cardio workout, यानी कि कोई ना कोई फिजिकल एक्टिविटी आपको अपने जीवन में इंक्लूड करनी है। तो पहले मैं आपको बताने जा रही हूँ MENOPAUSE nutrition. So the best thing you can do is to change your lifestyle, यानी जैसे जिंदगी आप अभी तक पैंतीस सालों तक जीते आ रहे हैं खान पान के माध्यम में, उसको आपको बदली करना है, क्योंकि 90% यानी 90% मेनोपॉजल एज वुमन है वो वेट गेन से ग्रस्त होती है और उसकी वजह से diabetes, high blood pressure, heart problem, knee joint problem, breast और कोलोन कैंसर भी होने की शक्यता बढ़ जाती है। और उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण तरीका है इंटरमिटेंट फास्टिंग, यानी आपको इंटरमिटेंट फास्टिंग को अपनी लाइफस्टाइल बनाना चाहिए, क्योंकि हमेशा याद रखिए कोई भी ऐसी मिरेकल मेडिसिन नहीं है, दवाई नहीं है जो या तो अटका सके या तो MENOPAUSE वेट गेन को रिवर्स कर सके, ये हमेशा याद रखिए। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको अभी तक जो खाना खा रहे हो उसमें 20% कटौती करनी है। जो भी कैलोरी जाती है डेली कैलोरी, उसमें 20% कटौती करनी है। तो क्या है इंटरमिटेंट फास्टिंग के फायदे?
इंटरमिटेंट फास्टिंग करने से आपको बिंज ईटिंग से छुटकारा मिलेगा, यानी कि खाने जो मेन मील तीन मील रहता है उसके बीच बीच में हम लोग कभी नाश्ता खा लेते हैं, कभी कुछ ना कुछ चबाते रहते हैं, इन आदत से छुटकारा मिलेगा। फिर आपका ग्रोथ हार्मोन बढ़ेगा, फिर आपके शरीर के अंदर नए सेल का फॉर्मेशन होगा, हार्मोन्स भी बैलेंस हो जाएँगे, आपकी स्किन ग्लो होना शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से आप अपनी उम्र से 10 साल छोटे भी दिखोगे। फिर आपको जो नींद का प्रॉब्लम है, sleeplessness is one of the major symptoms in menopausal age woman, तो आपको ब्लीसफुल और काम स्लीप आने में मदद करेगा। फिर आपकी एनर्जी है, जैसे मैंने बोला था एनर्जी लो हो जाती है, थकान लगती है, तो जब इंटरमिटेंट फास्टिंग करते हो तब आपको ऐसा लगेगा जैसे मुझे पहले जैसी मेरी एनर्जी थी वैसे ही मुझे महसूस होती है। और आपका एजिंग प्रोसेस को रिवर्स करेगी और या तो फिर उसको स्लो डाउन कर देगी। अब ये तो कौन सी स्त्री को पसंद नहीं होगा कि उसकी उम्र धीरे धीरे बढ़े, है ना, और वो ग्रेसफुली एज करे। फिर आपका मसल और बोन को प्रोटेक्ट करता है और आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज जैसे मैंने बोला कि मेमोरी लॉस यानी फॉरगेटफुलनेस, ब्रेन फॉग हो जाता है MENOPAUSE के दौरान, बट यहाँ पे आपका ब्रेन फॉग कम होगा, जिसकी वजह से आप अच्छे से सोच पाएँगे और आपका कंसंट्रेशन और फोकस भी बढ़ेगा। अब मैं छोटे से शॉर्ट में बता देती हूँ कि इंटरमिटेंट फास्टिंग क्या है। इंटरमिटेंट फास्टिंग कुछ बड़ी बात नहीं है, इसमें आपको 14 घंटे तक कुछ नहीं खाना है और बाकी के 10 घंटा आप खाना खा सकते हो। यानी अगर आपके रात को 8 बजे खाना खाया तो उसके बाद सुबह के 10 बजे तक या 11 बजे तक कुछ भी नहीं खाना है और पहला मील आपका 10 बजे या 11 बजे खाना है, तो ऑटोमेटिकली आपका फास्टिंग हो जाता है। और इसके बहुत सारे प्रकार हैं जो मैं कभी किसी और दिन इस चैनल पे उसका वीडियो अपलोड कर दूँगी। दूसरा है menopause mind and mastery, menopause mind and memory mastery. So if you don't take care of symptoms your brain fog और मेमोरी लॉस और overthinking और stress, it can lead to Alzheimer's disease in later age. और डिप्रेशन तो है ही है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए, आपको रोजाना माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करनी चाहिए। बहुत सारी ब्रीदिंग टेक्निक है जो आपके स्ट्रेस को कम करने में आपको हेल्प करेगी। और मैं अभी शॉर्ट में एक ब्रीदिंग टेक्निक बता देती हूँ जो आप अभी इस वीडियो के बाद तुरंत प्रैक्टिस कर सकती है। सिर्फ 10 मिनट पूरे दिन में 10 मिनट निकालिए और अपने आने वाली और जाने वाली सांसों को अपने नाक के पास महसूस कीजिए। शुरुआत में डिफिकल्ट होगा बट धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी। अगर आपका दिमाग गोल गोल घूमता है, विचारों में चले जाता है, पकड़ के उसको वापस लाइए और सांस पे कॉन्सेंट्रेट कीजिए। ये सबसे इजीएस्ट तरीका है ब्रीदिंग, सबसे इजीएस्ट ब्रीदिंग टेक्निक है। फिर स्ट्रेस मैनेजमेंट, स्ट्रेस मैनेजमेंट करने से हमारे अंदर स्ट्रेस हार्मोन जो कॉर्टिसोल है उसमें आ, कम कमी होती है वो नॉर्मल लेवल पे रहता है, जो आपको चिड़चिड़ापन, गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन उन सारे सिम्टम से बचाता है। और brain gym exercise, brain gym exercise यानी मैं एक दो एक्सरसाइज आपको बताती हूँ। रूटीन में अगर आप राइट हैंड से कुछ काम करते हो तो आप लेफ्ट हैंड से वो काम करना शुरू करते हो, जैसे लेफ्ट हैंड से चम्मच उठाना, खाना खाना, ब्रश करना, लेफ्ट हैंड को यूज करके चीजें लेना। इसकी वजह से आपके ब्रेन को एक एक्सरसाइज मिलेगा। तो इस प्रकार बहुत सारी ब्रेन जिम एक्सरसाइज है, आप उसको यूज करके आपके ब्रेन को अवेक और कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं और आपकी मेमोरी भी बढ़ा सकते हैं। तीसरा और बहुत ही इंपॉर्टेंट है menopause movement. Physical activities such as aerobic, strength training can assist you in losing your extra weight and maintaining healthy weight, because physical activity क्या करती है आपकी, जैसे एरोबिक्स है, जुम्बा है, एच I T है और स्ट्रेंथ ट्रेनिंग यानी वजन को उठाना, ये सारी चीजें करने से आपकी मसल ग्रो करेंगे, आपकी बॉडी ज्यादा कैलोरी अच्छे से जलाएगी, जो आपको वेट लॉस में मदद करेगा। And make it simpler and maintain healthy body weight. आपका जो वेट है उसको स्टैग्नेंट स्टेबलाइज करके रखेगा और हेल्दी वेट पे आपको रखेगा। और इन एक्सरसाइज के साथ आप योगा को भी अपने रूटीन में ला सकते हैं, जिससे आप फिजिकल और मेंटल वेलनेस दोनों को आपके जीवन में ला सकते हैं। तो मैं आशा करती हूँ कि आप इन सारी तीन जो मैंने बताया आपको methods, menopause nutrition, menopause mind and memory mastery और MENOPAUSE MOVEMENT, इन सारी तीन मेथड को अपने जीवन में लागू करेंगे और MENOPAUSE और उससे रिलेटेड होने वाले लक्षणों को काबू में करके उससे बाहर निकलेंगे और अपना जीवन स्वस्थता और तंदुरुस्ती से जिएँगे। फिर भी अगर आपको इससे रिलेटेड कई प्रकार के किसी भी प्रकार के प्रश्न हैं तो मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन में मेरा free one on one consultation का लिंक डाल देती हूँ, जो आप क्लिक करके आप free one on one consultation मेरे साथ कीजिए, जहाँ पे आप अपने पर्सनल क्वेश्चन मुझे पूछ सकते हैं और मैं आपका उनका आंसर देके आपको इन सारे मेथड्स को आपके जीवन में कैसे लागू कर सकते हैं उसके बारे में बता सकती हूँ। नमस्कार और धन्यवाद मेरे साथ बने रहने के लिए। Thank you, wish you a good health, fitness, mental and physically. May God bless you with all health and fitness. Thank you so much.